नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, corona काल जो सेकंड वेव आई थी, काफ़ी बुरा हाल उसमें रहा था और बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई थी। इस मृत्यु पर उनके जो परिजन थे corona से मरने वालों के, तो ये मांग की गई थी कि उनको कुछ ना कुछ मुआवजा दिया जाए। तो सरकार ने दोस्तों अब लंबी सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए पचास हज़ार रुपये देना तय किया है। अब उसकी जो सुनवाई है लगभग तय हो चुकी है, फाइनल हो चुकी है कि पचास हज़ार रुपये जो है वो मृतक के किसी भी आश्रित को मिलेंगे। ठीक है, तो देख लीजिए कल जो सुप्रीम कोर्ट में हुआ और जो गाइडलाइन निकल कर आई हैं उनके बारे में मुख्य मुख्य बातें आपको बताने की कोशिश करूंगा, क्या निकल कर आई हैं। देखिए, आज के लगभग सभी न्यूज़पेपर में ये खबर है, corona से मृत्यु पर मुआवजा देने से राज्य नहीं कर सकते इनकार। यानी कि बहुत सारे ऐसे सवाल हैं किसी के, जैसे भाई किसको मिलेगा जो मृतक का आश्रित है उसमें से, और दूसरा रहा भाई बहुत सारे लोगों के जो डेथ सर्टिफिकेट है उस पर corona का जो मृत्यु का कारण है वो नहीं लिखा हुआ, और दूसरा ये था कि भाई बहुत सारे लोगों ने corona होने के बाद आत्महत्या कर ली, उसको मिलेगा या नहीं मिलेगा। कई सारे सवाल हैं, उनके जवाब भी इसमें आपको मिल जाएंगे। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने कल क्या कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कहा कि किसी भी राज्य में corona के कारण मारे गए लोगों के स्वजन को पचास हज़ार रुपये अनुग्रह राशि देने से केवल इस आधार पर इनकार नहीं करना चाहिए कि मृत्यु प्रमाण पत्र में corona वायरस को मौत का कारण नहीं बताया गया है। तो मैं आपको लोगों को बता दूं दोस्तों कि अब तक जितनी भी मृत्यु प्रमाण पत्र जारी हुए थे corona से संबंधित, corona के मृत्यु के बाद जिसके भी, उन पर corona का कारण बताया ही नहीं गया कि भाई इसकी मृत्यु corona से हुई है, उस पर कोई कारण मतलब नहीं डाला गया था। ये मैंने भी चेक किया था किसी कर किसी के भी आ, उस पर जो डेथ सर्टिफिकेट पर। तो अब सरकार ने ये गाइडलाइन बिल्कुल स्पष्ट कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर मृत्यु का कारण corona नहीं लिखा हुआ तो भी ठीक है उसको है जो मुआवजा दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि corona की वजह से मृत्यु होना प्रमाणित किए जाने और आवेदन जमा करने के तीस दिन के भीतर राज्य आपदा राहत कोष से है जो मुआवजा दिया जाएगा। अगर corona की पॉजिटिव रिपोर्ट आने के तीस दिन के अंदर दोस्तों अगर मृत्यु हो जाती है, ठीक है, मरीज की अगर तीस दिन के अंदर, जैसे आज रिपोर्ट आई है और उसके तीस दिन बाद यानी कि तीस दिन के अंदर अंदर, ठीक है, तीस दिन के अंदर अंदर अगर मृत्यु हो जाती है तो उसको corona से मृत्यु ही माना जाएगा। और अगर ऐसे ही कोई अगर आत्महत्या कर लेता है किसी भी तरीके से, पॉजिटिव आने के बाद तीस दिन के अंदर अंदर, तो उसको भी corona से मृत्यु माना जाएगा। तो इसका जो या तो उसमें क्या अपना संशोधन करवा सकते हैं डेथ सर्टिफिकेट में, या फिर ये भी बोला गया है कि जैसे आपका सोल्यूशन ये भी हो सकता है, एक तो रिपोर्ट आपको वहाँ से मिल जाएगी आपके मेडिकल से, भाई corona पॉजिटिव की रिपोर्ट थी, ठीक है, दे देते हैं आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होती। दूसरा ये कि डेथ सर्टिफिकेट आपके पास होता ही है, ठीक है, आप निकलवा लेना ऑनलाइन। तो डेथ सर्टिफिकेट पर डेट होती है और corona पॉजिटिव का जो सर्टिफिकेट वो देंगे उस पर भी डेट होती है। तो तीस दिन के अंदर का अगर है तो दोनों ही आपके काम आएंगे दोस्तों, ठीक है। तो एक तो ये था। दूसरे जो न्यूज़पेपर में है थोड़ा सा इसके बारे में यहाँ पे और डिटेल से बता रखी है। यहाँ पर देखिए, पॉजिटिव रिपोर्ट के तीस दिन के भीतर मौत पर corona जो है कारण ही माना जाएगा। यहाँ पर एक यहाँ पर बताया हुआ था कि चेंज करवाने के बारे में कुछ, ठीक है, यहाँ पर देखते हैं। मृतक के परिजन चाहें तो प्रमाण पत्र में बदलाव के लिए संबंधित अथॉरिटी के सामने आवेदन दे सकते हैं। यानी कि जो मृत्यु प्रमाण पत्र है जिसमें डेथ का रीजन नहीं लिखा गया है, कॉज नहीं लिखा गया है, वो अपना प्रमाण पत्र है जो अथॉरिटी के सामने, जो भी मेडिकल अथॉरिटी बनेगी, जिला वाइज बनेगी, जिस भी तरह से बनाएगी सरकार, ठीक है, जिला लेवल पर, तो उसके सामने प्रस्तुत कर सकते हैं, और ताकि वो नया जो है डेथ सर्टिफिकेट आपको इशू कर सकें कि भाई उस पर डेथ का जो है कारण लिखा हुआ हो corona, ठीक है। तो आगे चलकर अभी जल्दी ही इसके बारे में सारी की सारी जो है फाइनल डिसीजन आपको सामने होगा। और सरकार, सुप्रीम कोर्ट ने ये भी आदेश दिया है कि इसका जो प्रचार प्रसार भी करें, ठीक है, सरकार इसे जो ये लेकर आई है, कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया इसका प्रचार प्रसार करें ताकि सबको इसके बारे में पता चले। और जो गाइडलाइन और ज़्यादा जो आनी है भाई, जिला कमेटी जो बनेगी या फिर मेडिकल लेवल पर बनेगी, ठीक है, उसके बारे में भी कंप्लीट जानकारी जैसे ही न्यूज़पेपर में आएगी तो हम आपके सामने लेकर आएंगे। तो वैसे सबको पता है कितना बुरा हाल हुआ था, चाहे किसी के घर में डेथ नहीं हुई हो corona से, लेकिन किसी के हो सकता है उसके रिलेटिव किसी रिश्तेदारी में हुई हो, लेकिन शायद ही कोई घर ऐसा बचा होगा जिसके घर में या फिर उसके रिश्तेदारी में कोई ना कोई संबंधित जिसकी मृत्यु नहीं हुई हो, इतना बुरा हाल हुआ था। तो उनके लिए बहुत छोटा सा ये एक मुआवजा राशि जो सरकार ने, सुप्रीम कोर्ट ने सब ने मिलकर तय की है, ठीक है। तो ये खबर थी, इसको लगातार हम फॉलो करेंगे, पीछे भी फॉलो करते रहे थे लेकिन उस पर वीडियो बहुत कम बना पाए थे क्योंकि फाइनल डिसीजन नहीं आया था। अब ये लगभग फाइनल है कि भाई पचास हज़ार रुपये मुआवजा मिलेगा, ये तय हो चुका है दोस्तों, ठीक है। अगर आगे भी इसी तरह की खबरों को फॉलो करना चाहते हैं या फिर एजुकेशन से रिलेटेड, हरियाणा सरकार की योजनाओं से संबंधित, saksham yojana से संबंधित सभी खबरें इस चैनल पर आपको समय पर मिलती रहती हैं। इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.